Hello friends, Apna kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी मसालेदार मछली बनाने का एकदम आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ, जो आपको और आपके फैमिली को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिए। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैं यहाँ पे 600 ग्राम कतला मछली ली हूँ। मछली को अच्छे से धो करके रख ली हूँ और सारा पानी सुखा ली हूँ। मछली में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल ड्राई होने चाहिए। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और मछली को इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि हम मछली को मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से हर एक मछली के पीसेस पर नमक, हल्दी और मिर्च को लगा लें और 10 से 15 मिनट के लिए इनको साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो मैं यहाँ पे कतला मछली ली हूँ, लेकिन आप कोई भी मछली ले सकते हैं, रोहू, पॉम्फ्रेट या फिर सुरमई, जो भी मछली आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तो ये देखिए, सभी मसालों को अच्छे से लगा लिए मछली के हर एक पीसेस के ऊपर। अब इनको ढक करके मैरिनेट होने के लिए रख देते हैं, तब तक ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले मसाले बना लेंगे। तो इसके लिए एक मिक्सी के जार में डालेंगे पंद्रह से बीस छीली हुई लहसुन की कलियाँ, एक चम्मच काला सरसों। काला सरसों की जगह पर आप पीला सरसों भी ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च या फिर 10 से 15 काली मिर्च के दाने, दो हरी मिर्च, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो हरी मिर्च को ज़रूर डालिएगा। एक इंच अदरक का टुकड़ा, अदरक ऑप्शनल, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके मसालों को पीस लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले एकदम अच्छे से पीस चुके हैं और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो मसालों को एक बाउल में निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसालों का टेक्सचर कितना स्मूथ है। तो बस मसालों को एकदम फाइन करना है, तभी हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। जार में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए मसालों में ही ऐड कर लेंगे, इनको वेस्ट नहीं करना है। जार को मैं अच्छे से धुल ली हूँ एक बार और अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैं दो टमाटर को रफली चॉप करके इसमें ऐड कर रही हूँ। अब हम इनको बिना पानी डाले ही पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा टमाटर का पेस्ट भी रेडी है। तो ऐसे टमाटर का पेस्ट डालने से ना जो हमारा ग्रेवी बनेगा एकदम स्मूथ बनेगा और देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लगेगा। तो इस रेसिपी के लिए टमाटर को पीस करके ही डालें, ऐसे चॉप करके ना डालें। तो अभी इनको साइड में रखेंगे और अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे चार बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तो मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो।
तेल गरम होते ही इसमें एक एक करके मैरिनेट किए हुए मछली के पीसेस डालेंगे। जितना एक बार में आए उतना ही डालें, कुछ स्पेस खाली रखें ताकि दूसरी तरफ़ पलटने में सुविधा होगी। अब तुरंत से उलट पलट करना स्टार्ट ना कर दें, नहीं तो मछली टूटने लगेगी। तो एक तरफ़ देखिएगा जब अच्छे से मछली फ्राई हो जाएगी तब हम इनको दूसरी तरफ़ पलटेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ़ से मछली फ्राई हो गई है, अब हम इनको दूसरी तरफ़ पलट देंगे और दूसरी तरफ़ से भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही मछली को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ़ से मछली बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गई है। मैं आपको पलट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं ना, दोनों तरफ़ से ही मछली बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई है। ये देखिए, तो बिल्कुल मछली को ऐसे ही फ्राई करें। जब ऐसे मछली को अच्छे से फ्राई करेंगे ना, तब हमारी मछली बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अब हम इनको निकाल लेंगे एक बर्तन में और इसी तरह से बाकी का भी सारे मछली को फ्राई कर लेंगे दो से तीन बार में। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी मछली को हम फ्राई कर ली और आप देख सकते हैं मछली बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गई है। तो मछली को बिल्कुल ऐसे ही फ्राई करें। फ्रेंड्स, एक और बात, अगर आपको नार्मल कढ़ाई में, मतलब आपके पास नॉन स्टिक ही नहीं है या फिर आप नार्मल कढ़ाई में मछली बनाते हैं और अगर आपको प्रॉब्लम होती है मछली फ्राई करने में, कढ़ाई में चिपकने लगती है, टूटने लगती है मछली, तो मैं एक वीडियो शेयर की हूँ, उसमें पूरा डिटेल्स बताई हूँ। आप मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी हूँ, वहाँ से देख सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी मछली फ्राई करने में, आप बहुत आसानी से मछली को फ्राई कर पाएंगे। मछली फ्राई करने के बाद जो कढ़ाई में तेल बचेगा उसी तेल में डालेंगे आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। अब इनको कुछ सेकंड तक फ्राई कर लेंगे। तो एकदम जलाना नहीं है, बस हल्का सा ब्राउन हो जाए उसी स्टेज पे डाल देंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रखिएगा, नहीं तो मसाले के छींटे ऊपर आने लगेंगे। बाउल में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर मसालों को ढक करके आठ से दस मिनट तक पकाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जितने अच्छे से ये मसाले पके रहेंगे ना, उतना ही ज़्यादा टेस्टी हमारी फ़िश करी बनेगी। तो इन मसालों को ढक करके पकाएंगे और बीच बीच में ढक्कन हटा करके चलाते रहेंगे। तो आठ से दस मिनट हो गए मुझे मीडियम टू लो फ्लेम पर मसालों को पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसालों से तेल सेपरेट हो रहे हैं। और देखिए मसालों का कलर देखिए कितना अच्छा आया है, मसाले बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए, तो इन मसालों को अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारी जो फ़िश की करी बनेगी बहुत ही डिलीशियस बनेगी। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट जो हम लोग पीस करके रखे थे। अब टमाटर के पेस्ट को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो जार में थोड़ा बहुत टमाटर का पेस्ट लगा हुआ है उसको वेस्ट नहीं करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर देंगे। अच्छे से एक बार मिला लेंगे।
और इसी स्टेज पे डाल देंगे हम नमक स्वाद के अनुसार। तो नमक यहाँ पे ध्यान से डालें ग्रेवी के स्वाद के अनुसार, क्योंकि हम लोग मछली को मैरिनेट करते समय नमक पहले भी डाल चुके हैं तो इसलिए नमक ध्यान से डालें। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो ही रखेंगे। अब हम फिर से मीडियम टू लो फ्लेम पर ढक करके इनको आठ से दस मिनट तक और पकाएँगे, ताकि मसाले बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएँ। बीच बीच में ढक्कन हटा करके चलाते भी रहेंगे। तो आठ से दस मिनट और हो गए मुझे इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर ढक करके पकाते हुए। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं और मसालों से तेल सेपरेट हो रहे हैं। इनका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया आया है। तो बस इनको एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो मैं डाल रही हूँ इसमें डेढ़ कप पानी, लेकिन आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी चाहिए, कम या ज़्यादा। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही फ्राई की हुई मछली के पीसेस डाल देंगे और इनको अच्छे से ग्रेवी में डुबा देंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। अब हम इनको मीडियम फ्लेम पर ढक करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए और हमारी बहुत ही tasty super delicious fish curry बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। और आप कलर भी देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है। इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको हल्के हाथों से ऐसे मिलाइएगा, नहीं तो मछली टूटने लगेगी। तो फ्रेंड देखिए ना कितना आसान तरीका है मछली करी बनाने का और ये बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। इस तरह से एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगा। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इनको ढक करके दो से तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे क्या होगा, ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी और जो हरा धनिया का फ्लेवर है अच्छे से मछली के अंदर तक चला जाएगा। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही डिलीशियस फिश करी बन के तैयार है, बहुत ही आसान और बहुत ही कम समय में। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जिनको भी इस तरह से फिश करी बनाकर सर्व करेंगे सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे और उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।